और व्यूज़ तो थोड़े कम ही आते हैं उनके चैनल पे, सो थोड़ा बताऊंगा। सो हम उनकी स्ट्रेटजी बैक टेस्ट करेंगे। Booming bulls चैनल, नाम तो आपने सुना ही होगा, 1.4 मिलियन के करीब जो है सब्सक्राइबर्स हैं उनके, और वीडियोस पे व्यूज़ कितने हैं छोड़िए, बात नहीं करते उसके बारे में। उनकी एक स्ट्रेटजी जो उन्होंने कुछ लगभग लगभग पंद्रह बीस दिनों के ट्रेड सेटअप पे जो है बैक टेस्ट करी थी और उन्होंने बताया था बहुत अच्छी प्रॉफिटेबल स्ट्रेटजी है। और ऐसे काफ़ी लोग जो है कुछ कुछ बने बनाए चार्ट्स पे स्ट्रेटजीज बैक टेस्ट करके दिखाते हैं या फिर सिर्फ रूल्स बोल देते हैं और बोल देते हैं कि बहुत अच्छी स्ट्रेटजीज रहेंगी। तो हम सब जो है सबकी पोल खोलने में विश्वास रखते हैं, पोल नहीं खोलते एक्चुअली, हम आपको बचाने में विश्वास रखते हैं। सो ये स्ट्रेटजी जो है हम बैक टेस्ट करेंगे लास्ट फोर इयर्स में, जैसे हम करते आए हैं। हमने ये लिस्ट ऑफ स्ट्रेटजीज आप देख लीजिए, काफ़ी सारी स्ट्रेटजी हमने बैक टेस्ट करी हैं, बट एक्चुअल लिस्ट के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ आपको मिलेगा एक लिंक जहाँ से आप जो है सारी स्ट्रेटजीज देख सकते हैं। काफ़ी प्रॉफिटेबल कुछ स्ट्रेटजीज रही हैं, बट जो है मज़ा तो आता है जब लॉस वाली स्ट्रेटजीज दिखानी हो आपको, क्योंकि पैसा बचाना ज़्यादा ज़रूरी है, कमा तो फिर भी लेंगे हम। सो ये स्ट्रेटजी जो है वो Booming bulls चैनल की स्ट्रेटजी है। सो इंट्राडे टाइम फ्रेम पे है, लेट्स गेट सीरियस एंड हम देखते हैं इसके रिजल्ट्स कैसे आ रहे हैं। So let's continue the video. हाँ जी, तो रूल्स की बात कर लेते हैं। रूल्स में हमारे तीन इंडिकेटर हम यूज़ कर रहे हैं। One is ADX। ADX जो है वो 15 मिनट के टाइम फ्रेम का यूज़ करेंगे हम। तो ADX आपको बेसिकली एवरेज डायरेक्शनल इंडेक्स है और ये कहीं पर भी आपको जो है मिल जाएगा। और ADX जो है that is used for 15 minute time frame और एक्चुअली चार्ट टाइम फ्रेम आपका 5 मिनट्स का है, ठीक है। तो ये 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम आपको यूज़ करना है। बाकी सेटिंग सेम है ADX की, smoothening is 14 and DI length is 14। तो यहाँ कोई चेंज नहीं किया गया, बस टाइम फ्रेम का चेंज किया गया है। देन हम बात करते हैं supertrend की। supertrend सबको पता ही होगा, बड़ा ही पॉपुलर इंडिकेटर है। आ, इसमें जो है हमने सेटिंग्स जो है डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स ही रखी है। जब आप supertrend सर्च करेंगे 3 और 10 का जो है हमने सेटिंग रखा है, वही चेंज नहीं किया। और लास्टली जो है हम बात करेंगे Pivot Points की। Pivot Points भी जो है वो डेली Pivot Points हैं, ये आपको बने दिख रहे हैं यहाँ पर डॉटेड। और Pivot Points आप सर्च करोगे तो काफ़ी तरह के Pivot Points होते हैं, बट आप सिंपल जो स्टैंडर्ड पिवट पॉइंट सर्च करोगे tradingview पे, वहाँ पर आपको फिबोनाची में जाना है। तो फिबोनाची Pivot Points हम देख रहे हैं, हम ट्रेडिशनल Pivot Points नहीं देख रहे हैं, ठीक है। सो प्रीटी सिंपल है ये चीज़ें। अब हम बात करते हैं स्ट्रेटजी के रूल्स क्या है। तो फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम में हम क्या देखेंगे, first of all first filter आपका है कि हमारा ADX जो है वो 20 के ऊपर होना चाहिए। जैसे यहाँ पर 20 के नीचे दिख रहा है, ठीक है, तो 20 के नीचे जो है हम ट्रेड में नहीं एंट्रीज लेंगे, 20 के ऊपर रहेगा तभी हम ट्रेड्स की एंट्री लेंगे, ठीक है।
सो, जैसे आप यहाँ चार्ट्स में देख सकते हैं, चार्ट्स में जब जब वैल्यू जो है ADX की 20 के ऊपर रह रही है, जैसे यहाँ पर वैल्यू 20 के ऊपर रह रही है, ठीक है, तो यहाँ हम ट्रेड लेंगे, और यहाँ 20 के नीचे रह रही है तो हम ट्रेड नहीं लेंगे। So this is the area जहाँ हम ट्रेड नहीं लेंगे and this is the area जहाँ हम ट्रेड लेने वाले हैं, ठीक है। सो ADX का आपको क्लैरिटी हो गया है कि ADX जो है बस 20 से ऊपर रहना चाहिए, बस दैट्स इट, इसमें और कुछ देखना ही नहीं हमें। देन हम बात करें कि हम बाय रूल्स कैसे लेंगे, बाय सेटअप में हम देखें। सो, uh, कल ही दो ट्रेड्स आए थे, ठीक है, लॉन्ग के बाय के, और uh, आप देख सकते हैं दोनों में प्रॉफिट मिला है हमें। सो रूल्स क्या है, आपका ADX 20 से बड़ा होना चाहिए, 20 से बड़ा मिल रहा है वैल्यू में। सेकेंडली जो है हमारा supertrend ग्रीन होना चाहिए, बड़ी सिंपल रूल्स है, supertrend ग्रीन और ADX 20 के ऊपर, ठीक है। और लास्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है दैट इज़ हमारा जो है कोई पिवट पॉइंट को क्रॉस करना चाहिए हमारा कैंडल, तो मतलब ओपनिंग जो है वो पिवट पॉइंट के नीचे एंड क्लोजिंग पिवट पॉइंट के ऊपर होनी चाहिए। जैसे आप इस कैंडल को ध्यान से देखें तो यहाँ पर supertrend भी ग्रीन है, ADX 20 के ऊपर है, ये 20 की वाइट लाइन है हमारी, और हमारा जो है ये कैंडल का क्लोजिंग जो है वो इस पर्टिकुलर पिवट के ऊपर है और इसका ओपनिंग पिवट के नीचे है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्लोजिंग पे बाय ले लेंगे। देन हमारा यहाँ बाय लिया है क्योंकि हमारा ये पिवट पास है, तो हम जो है टारगेट जो है बेस्ड ऑन नेक्स्ट पिवट रखेंगे, तो थोड़ा सा स्लिपेजेस के कारण ऊपर दिख रहा है आपको, ठीक है। तो आपका यहाँ पर एग्जिट हो गया है ये। सो देन अगेन क्योंकि ये पिछला पिवट क्रॉस किया था, यहाँ क्लोजिंग जो है प्रॉपर नहीं हुई थी, ठीक है, क्लोजिंग जस्ट पिवट के नीचे थी, तो नेक्स्ट कैंडल को देखा, नेक्स्ट कैंडल के क्लोजिंग पे हमारा जो है हम एंट्री लेंगे और uh, हमारा टारगेट जो है क्योंकि ये लास्ट पिवट था तो हमारा पिवट पॉइंट का टारगेट नहीं लिया हमने, हमने 150 पॉइंट्स का टारगेट लिया हुआ है, तो वह 150 पॉइंट्स पे हमें टारगेट मिल रहा है, ठीक है। सो यहाँ दो प्रॉफिटेबल ट्रेड दिख रहे हैं। इसमें जो है रिस्क मैनेजमेंट के लिए और सर ने बताया कि आप दिन में दो ही ट्रेड लेंगे, दो से ज़्यादा ट्रेड्स नहीं लेंगे, ठीक है। दैट्स द रीज़न आपको जहाँ पर भी चार्ट में दिखाऊंगा मैं आपको दो ही ट्रेड्स दिखेंगे, ठीक है। सो बाय रूल्स की एंट्री क्लियर है आई बिलीव सबको, बहुत सिंपल एंट्री है। आपको supertrend ग्रीन देखना है, आपको ADX 20 के ऊपर देखना है एंड लास्टली जो है आपको Pivot Points जो है वो आ, उनको क्रॉस करना चाहिए कैंडल, दैट्स इट. क्लोजिंग पे आप बाय ले लेंगे। सो सिमिलरली हमारे शॉर्ट रूल्स हैं, शॉर्ट रूल्स में एंट्री कैसे लेंगे हम, हमारा जो है कैंडल जो है उसके लिए क्या क्या कंडीशन होनी चाहिए। एक ADX 20 के ऊपर, यस राइट, ADX 20 के ऊपर है। देन ये जो है पिवट पॉइंट है हमारा जो कि पर्पल में दिख रहा है, उसके नीचे क्लोज हुआ है कैंडल और उसका अप जो है वो ऊपर है, ठीक है, क्लोजिंग जो है क्रॉस कर रही है पिवट पॉइंट को। देन हमारा supertrend जो है वो रेड होना चाहिए। ये तीनों जो है सेल के जो है इनिशिएट करने के क्राइटेरिया हैं। तो buy rules and sell rules आपको क्लियर है। यहाँ पर आपको लॉन्ग भी दिख रहा है एक, जो कि यहाँ लॉन्ग हो रहा है पिवट पॉइंट क्रॉस करने पर, और ये भी प्रॉफिटेबल ट्रेड दिख रहा है आपको। सो अब बात करते हैं लॉन्ग के एग्जिट की। लॉन्ग का एग्जिट जो है उसमें पहले प्रॉफिट की बात करते हैं। प्रॉफिट में क्या होगा, जैसे हमने यहाँ एंट्री ली है पिवट क्रॉस करने पर, तो हमारा पिवट दूसरा ऊपर वाला काफ़ी पास था, ठीक है। तो सर ने बोला था कि अगर पास है, कम आपको प्रॉफिट मिल रहा है तो आप थोड़ा सा ज़्यादा रखें। तो हमने रखा है कि अगर मान लो कि पिवट पास है तो नेक्स्ट पिवट होगा, या फिर जो है हमारा 150 पॉइंट्स का हमने मोटा मोटा जो स्टॉप प्रॉफिट ले लिया है। तो यहाँ पर क्योंकि इसके आगे कोई पिवट नहीं है, आर थ्री है ये, तो आर थ्री के ऊपर कोई पिवट है नहीं, तो हमने 150 पॉइंट्स का ले लिया है। तो यहाँ से एंट्री ले रहा है हमारा, सॉरी यहाँ हमारा एंट्री ले रहा है और हमारा 150 पॉइंट यहाँ पर कहीं एग्जिट कर रहा है, ठीक है। सो प्रॉफिट जो है वो नेक्स्ट पिवट है। अगर हमारा पिवट जो है वो लगभग लगभग 120 से 130 पॉइंट्स जो है दूर रहेगा आपका एंट्री से, तो हम उसके टारगेट मान लेंगे। बट अगर उससे जो है कम रहता है पिवट दूर, तो हम जो टारगेट बढ़ा लेंगे 150 पॉइंट्स का, राइट। स्टॉप लॉस की बात करें, स्टॉप लॉस हमारा सिंपली होगा, हमारा ये एंट्री है तो हमारा नीचे जो है पिवट पॉइंट के नीचे स्टॉप लॉस रहेगा, या फिर आपका जो है पिछली दो कैंडल्स का लो, ठीक है। तो पिवट लो हम भी देख सकते हैं, पिवट लो अगर हमारा जो है काफ़ी नीचे रहता है तो हम पिछली दो कैंडल्स का लो देखेंगे, उस हिसाब से हमने कोड किया है स्ट्रेटजी को। और इसके नीचे स्टॉप लॉस अगर छोटा रहता है तो और हमारा स्टॉप लॉस 150 पॉइंट्स के ऊपर नहीं रहना चाहिए। सर ने जब स्ट्रेटजी बनाई थी तब 35,000 के आसपास थी Bank Nifty, तो उसके हिसाब से मैं 150 काउंट कर ले रहा हूँ। तो जैसे जैसे प्राइस ऊपर नीचे हो रहा है तो वो अपने आप चेंज लाएगा। So stop loss maximum maximum जो है वो 150 के ऑड, 150 170 के ऑड रहेगा, ये मैक्सिमम स्टॉप लॉस है। जनरली आपका स्टॉप लॉस जो है वो इन दो कैंडल्स का नीचे वाला हिस्सा होगा और इसमें से कोई होगा, जो वैल्यू जो है ज़्यादा जो है करीब है बट बहुत ज़्यादा करीब नहीं होनी चाहिए, ध्यान रखिएगा, ठीक है। स्टॉप लॉस क्या है फिर से बता दूं आपको, जिस पिवट पे एंट्री ली है उसके नीचे स्टॉप लॉस रखना है आपको, जैसे यहाँ पर, या फिर जिस कैंडल पे एंट्री ली है उसके दो कैंडल पीछे जो लोएस्ट लो रहेगा वहाँ स्टॉप लॉस रखेंगे आप। और लास्ट कंडीशन उसकी ये है कि हमारा जो है मैक्सिमम स्टॉप लॉस जो है वो कुछ 150 पॉइंट्स 170 पॉइंट्स के आसपास ही रहेगा, इससे ज़्यादा हम लॉस नहीं लेंगे इसमें। सो स्ट्रेटजी आई बिलीव सबको क्लियर है। शॉर्ट के लिए भी सेम ही सेटअप है तो उसको मैं समझाऊंगा नहीं, शॉर्ट के लिए भी हम वैसे ही कर रहे हैं। टारगेट एंड स्टॉप लॉस बिल्कुल वैसे ही रहेंगे बट ऑपोजिट डायरेक्शन में रहेंगे। तो मेजरली हम एक सेटअप सर ने ज़रूरी बताया था जिसको टाइम लगा कोड करने में, that is stop loss shifting. Stop loss shifting जो है आ, वो क्या है बेसिकली, वो अगर हमारा जो है लेट्स से कि यहाँ मैं एंट्री ले रहा हूँ, ठीक है, मेरा टारगेट यहाँ है, ठीक है, और मैं मिडवे कहीं पहुँच चुका हूँ, यहाँ कहीं मैं पहुँच चुका हूँ, ठीक है। तो मिडवे पहुँचने के बाद मुझे स्टॉप लॉस जो है वो नीचे कहीं पर भी होगा उससे शिफ्ट करके आपका बाइंग प्राइस पे कर देना है। That means risk is reward zero कर देंगे हम। तो ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट सर ने बताई थी करनी है, तो उसको भी हमने कोड में डाल दिया है। जैसे ये हमारा एग्जांपल है जहाँ पर हमारा जो है एंट्री जो है यहाँ हो रही है, this is the buy price, और हमारा जस्ट ही जो है टारगेट जो है मिस हुआ है। और, और एक्चुअली हमें क्या करना था, अगर मिड वे पहुँच जाता है टारगेट के तो हमें स्टॉप लॉस शिफ्ट करना था, तो स्टॉप लॉस कहीं नीचे ना होकर जो है बाय प्राइस पे आ गया है। तो आप देख सकते हैं कि लॉन्ग एग्जिट हमारा बाय प्राइस पे हुआ है। तो इस तरह से कोड सेटअप किया गया है कि स्टॉप लॉस शिफ्टिंग हो जाए, ताकि आपका जो है प्रॉफिट अगर मेरा मिलना शुरू हो गया, आधा प्रॉफिट मिल गया है, तो आप स्टॉप लॉस जो है शिफ्ट करके अपना रिस्क रिस्क रिवॉर्ड जो है बेटर करते हैं। सो, ये सेटअप पे हमने बैक टेस्ट किया है इसको। सो लेट्स सी इसके रिजल्ट्स कैसे आते हैं। अगर आपको रूल्स की और क्लैरिटी चाहिए तो बेटर है आप उनका video देखिए, और उसमें काफ़ी एग्जांपल्स उन्होंने दिए हैं, तो आपको क्लैरिटी हो जाएगी। अब बात करें तो अगर आपको बैक टेस्टिंग रिपोर्ट पढ़ना नहीं आता, ये सब पैरामीटर्स के सी ए जी आर क्या होता है, ड्रॉडाउन क्या होता है, रिस्क रिवॉर्ड क्या होता है, ये समझ नहीं आता तो आप इस लिंक के थ्रू देखिए, कोई बड़ी बात नहीं है। आ, हम बिगनर्स हैं, हम सीख रहे हैं, तो ये टर्मिनोलॉजीज जो हैं वो ट्रेडिंग की दुनिया में आपको नहीं लगेंगी, बट ये सीखना ज़रूरी है। प्लस मैं आप लोगों के लिए एक बड़ा सरप्राइज़ लेके आ रहा हूँ, वेट फॉर दैट अनाउंसमेंट। मैं काफ़ी चीज़ें ALGO ट्रेडिंग में आपको फ्री में प्रोवाइड करूँगा, so wait for that. But अभी जो है इस video की तरफ चलते हैं। सो Backtested Strategy के जो है रिजल्ट्स किस तरह से हैं, हम स्ट्रेटजी सिस्टम में जाते हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पर स्ट्रेटजी जो है वो मतलब क्लोज टू कह सकते हो कि no profit no loss, minus five percent के ओवरऑल इसके रिटर्न्स रहे हैं। ये यहाँ ज़्यादा गंदा लग रहा है, बट ओवरऑल जो है हम फ्यूचर में ट्रेड कर रहे हैं तो ये लगभग लगभग प्रॉफिट लॉस प्रॉफिट लॉस वाला सिस्टम है। जैसे देखो आप इस फेज़ में देखो, यहाँ पर किसी ने इस पर जो है ट्रेडिंग करनी शुरू की होगी, क्योंकि इस टाइम पे काफ़ी लंबे फ्रेम में इसने नेगेटिव लिया है रिजल्ट्स। यहाँ ट्रेडिंग करनी शुरू करी होगी तो लगभग लगभग प्रेजेंटली 200 ट्रेड्स जो हैं आज की डेट में जो है 200 250 ट्रेड में इसने बड़ा अच्छा कमा के दिया होगा, ठीक है। क्योंकि हम सडनली जो है माइनस नाइन्टी थाउजेंड से माइनस नब्बे हज़ार के लॉस से हम एकदम से जो है माइनस तीस हज़ार के लॉस पर पहुंच गए हैं। मतलब हमारे लास्ट 200 ट्रेड्स में जो है, लास्ट 200 ट्रेड्स में हमने करीबन करीबन साठ सत्तर हज़ार कमाया है, ठीक है। तो अभी ऑफ लेटली जो काफ़ी ट्रेडिंग कर रहा होगा इस पर तो उसको लग रहा होगा स्ट्रेटजी बहुत ज़्यादा अच्छी है, बट 409 ट्रेड्स पे हमने बैक टेस्ट किया है तो देखिए पहले काफ़ी भयंकर तरीके से फेल करी है और फिर जो है राइज करना शुरू करी है और ऑफ लेटली जो है ट्रेडिंग में इसने प्रॉफिट दिया है। सो इसका जो है ओवरऑल जो है रिटर्न्स नहीं आ रहे हैं। आप देख सकते हैं प्रॉफिट फैक्टर कम है हमारा, परसेंटेज प्रॉफिटेबिलिटी कम है, ठीक है। और एक्चुअली उल्टा करने में बात नहीं मरेगी क्योंकि आ, हमारा जो है कमीशन एंड स्लिपेजेस जो है हमारे अगेंस्ट चलती हैं। अगर मैं कमीशन स्लिपेजेस यहाँ जीरो कर देता हूँ तो ये प्रॉफिटेबल दिखने लग पड़ेगी। सो कमीशन एंड स्लिपेजेस के कारण ही जो है स्ट्रेटजी में लॉसेस दिखने शुरू होते हैं। पैरामीटर्स को डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है, मैंने बहुत सारे जो है चेंजेस करके देखा है इसमें, बट एक्चुअल में कोई फ़ायदा मिला नहीं। So this strategy is not profitable, so don't trade with it. हाँ, हो सकता है कि आप ऑफ लेटली पिछले काफ़ी टाइम फ्रेम में आप बैक टेस्ट कर रहे हो खुद से और आप ट्रेड कर रहे हो इसको लेके, तो अच्छा रिजल्ट मिल सकता है आपको, क्योंकि काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। ये नीचे से ऊपर उठना साठ हज़ार कमा के दिया है इसने पिछले कुछ ही महीनों में, ठीक है। बट आज की डेट में अगर बोलें तो पीछे के रिजल्ट के हिसाब से बैक टेस्ट बताता है कि स्ट्रेटजी काम नहीं कर रही। So don't trade with it, ठीक है। अपना पैसा बचाओ, समझदार बनिए। दैट्स इट एवरीवन, आज के लिए इतना ही। Take care, tata and bye bye.